अधरी मच आधरनी मंच और मेरे सामने बैठे हुए समानित प्रबुद जन मैं थोड़ा सा रेरा के बारे में बात करना चाहूँगा क्योंकि हाउसिंग सेक्टर की अगर हम बात करते हैं और अगर रेरा की बात ना की जाए तो बात अधुरी रहती है अगर रियल इस्टेट की बात करें तो रियल इस्टेट सेक्टर एग्रिकल्चर के बाद भारत में दूसरे नंबर का सेक्टर है इंप्लाइमेंट देने के मामले में है इसकी वज़ा से 250 और एंसिलरी इंडस्ट्री भी चल रही है इतना इंप्लाइमेंट सेक्टर होते हुए भी है पिछले 15-20 साल से हाउसिंग सेक्टर को जैसा काम करना चाहिए था वैसा उसने किया नहीं पिछले 15-20 साल से जो होम बायर्स हैं उनका भरोसा इस इंडस्ट्री में वैसा नहीं रहा जैसा होना चाहिए था इसमें जितना standardization होना चाहिए तो वो नहीं था good governance की तो आप भूली जाए और अगर हम affordable housing की बात करते हैं तो हमारा main focus middle income group और lower income group की तरफ रहता है वैसे तो सभी लोगों के लिए अपना घर लेना एक lifetime investment होता है समा नित्या लेकिन जो middle income group है और जो lower income group है उनके लिए तो वास्तों में ये जिन्दगी में एक मात्र समझाता होता है अपना घर लेना और उसमें अपने पूरे जीवन की पूंजी वो लगा देते हैं और अगर वो पूंजी फस जाए या डूब जाए तो समझ लिजे उसके दुखों का फिर अंत नहीं होता तो उसका भरोसा कैसे वापस लाया जाए तो 2016 में जब दर रियल स्टेट रेगुलेशन और डिवलोप्मेंट टेक्ट 2016 ये जब आया तो अप धीरे धीरे जो घर खरीदार था खास तो पर जो मिडल इंकम गूरुप के ओर लोगरं कम गूरुप के है वह भरोसा वापस आने लगा है और साथ ही साथ इंडस्ट्री जिसमें स्लम चल रहा था उमीद है कि आने वाले दिनों में इसमें तीजी भी आएगी, क्योंकि भरोसा भी लोटेगा, मैं किवल तीन बिंदूओं पर बात करूंगा, अभी, एक तो बात करूंगा कि एप्लिकेबिलिटी कहां पर है, मैं ज्या काम चल रहे है, उसकी बात करूंगा, सबसे पहले बात करते हैं, अप्लिकेबिलिटी, यानि रेरा कहां लाग हूँ है, वो सभी एरियाज जो प्लैनिंग एरियाज है, भारत में इनको अलग-लग नाम से कहा जाता है, उत्तर प्रदेश में हम इसको डेवलप्मेंट एरिया कहते हैं, तो पहली बात जो प्रजेक्ट्स डेवलप्मेंट एरिया में आते हैं, और जो डेवलप्मेंट एरिया में आते हैं, उन में जिनका प्रजेक्ट एरिया 500 स्कौयर मीटर या उससे ज्यादा है, या उस प्रजेक्ट में जिन में नमबर अव यूनिट्स आर्ट या तो मान लीजिए अगर आप कहें कि साब जो हमारा प्रोजेक्ट एरिया है लेंड वो चाट सो फचास स्क्वार मीटर है क्या वो आएगा तो हमने भी एक लाइन सुनी हमने कर नहीं आएगा लेकिन जैसे ही आपने का नंबर आफ यूनिट दस है तो इसका मतलब आएगा इन द युक्त पूरे देश में जो फ्लैट's की विक्री हो रही थी उसमें अलग अलग तरह के अरिया यूज हो रहते खरेंश उ कहीं बिल्टप एरिया कहीं सुपर एरिया कहीं प्लिंग इडैय कार्पिट इरिया है और कैलकूलेशंस का तरीका भी स्टेंडर्ड नहीं था अलग आलग राज्ज में अलग अलग ढूल झाल निए तो होता ही था एक राज्ज में भी कई कई तरीके से कल्कूलेशन कर लेता था लेकिन अब अधिनियम में ये कह दिया गया है कि पूरे देश में जो फ्लैट्स की बिक्री होगी केवल एक ही एरिया होगा और वो कार्पेट एरिया और कार्पेट एरिया की गणना कैसे होगी वो भी अधिनियम में लिख दिया गया है यह अब यह इसका मानिकी करण हो गया पूरे देश में फ्लैट्स की बिक्री केवल और केवल कार्पेट कि हिसाब से होगी और वो कार्पेट एरिया का कल्कुलेशन वैसे ही होगा पूरे देश में जैसा अधिनियम में लिखा गया एक तो यह स्टेंडर्डाइजेशन हो गया एक और बात अक्सर जो होम बायर्स शिकायत किया करते थे डिफॉल्ट हो जाने की स्थिती में डिफॉल्ट दोनों का हो सकता है बिल्डर या प्रमोटर का भी डिफॉल्ट हो सकता है अगर उसने देर में घर दिया या उसने अपना बिजनेस बंद कर दिया या और कोई कई ची नहीं थी एलोटी से तो लिया जाता था थारा परसेंट पीनल इंट्रेस्ट अगर अलोटी का डिफॉल्ट हो जाए लेकिन बिल्डर्स ऐसा नहीं करते थे कि वे काफी कम रेट पे पिनल इंट्रेस्ट देते थे तो अब अधिनियम में यह दिया गया है दो बातें कि रेट ओफ इंट्रेस्ट in case of default वह सेम होगा अरथाथ अगर एलोटी का अलग अलग नहीं होगी और क्या होगी वह वही होगी जो राज्य सरकार अपने नीमों में प्रिस्क्राइब कर देगी तो हमारे राज्य उत्र प्रदेश में जो रेट आफ इंटरेस्ट डिफॉल्ट की सिती में प्रिस्क्राइब किया गया है वो है MCLR of SBI अर्थात Marginal Cost Lending Rate of State Bank of India प्लस 1% यह rate of interest बदलता रहता है तो यह आप SBI की website पे देख सकते हैं कि आज क्या चल रहा है आज लगबग 8% के आसपास है तो अगर आज की rate में अगर कोई default होता है तो दोनों पक्ष जो rate of interest पे करेंगे एक दूसरे को वो होगा एट प्लस वन अर्थात 9% के आसपास यह तो हुई rate of interest की बाद आप अखबारों में पढ़ते रहे हैं गौतम बुदनगर में दिल्ली में घाजियाबाद में लखनौ में भी बहुत से प्रोजेक्ट्स में जो होम बायर्स हैं बरसों हो गए और वो दर दर की ठोकर खा रहे हैं उनके लाखों रुपे डूबे पड़े हैं और वो इधर से उदर भाग रहे हैं अब ऐसा नहीं होगा क्यों हुआ ऐसा हुआ ऐसा कि बहुत सारे प्रोमोटर्स ने जो पैसे लिये लोटी से उन पैसों को जिस प्रोजेक्ट के लिए पैसे लिये गए थे उनमें खर्च नहीं किये कहीं और खर्चा कर दिया फॉर एक्जमपल किसी दूसरे शहर में जाकर कोई डिगरी कॉलेज खोल दिया इंजिनरिंग कॉलेज खोल दिया कोई दूसरा वेपार शुरू कर दिया या अपना लेंड बैंक बढ़ाना शुरू कर दिया जिस प्रोजेक्ट के लिए पैसा लिया था उसमें खर्चा नही प्रोण्ट और जो भी रिसी देबल होंगे उसका 70% उस खाते में जमा होगा और उसका खर्चा जो 70% इसमें जमा हुआ है केवल लेंड और कंस्रेक्शन में खर्च होगा अन किसी मद में खर्चा नहीं होगा अर्थात प्रजेक्ट का पैसा जिस काम के लिए लिया गया है उसी काम में प्रयोक किया जाएगा नो डैवर्जन एलाउड अगर कोई प्रमोटर फॉल्स प्रॉमिसेस करता है जूटे वाइदे करता है किताब में कुछ लिखा जो उसका ब्रोशर था और वास्तों में वो नहीं दिया या जो मॉडल एपार्टमेंट दिखाया वैसा नह अधिकार है कि वो अपना पूरा इंवेस्टमेंट प्रस्क्राइब इंट्रेस्ट जो मैंने अभी बताया एम सी एलर प्रस वन परसेंट उसके हिसाब से वापस मांग सकता है और अगर नहीं मिलता है तो रेरा में कंप्लेंट कर सकता है यूपी रेरा उनने दिलाएंगे औ प्री रेजिस्ट्रेशन पेमेंट प्री बुकिंग पेमेंट यह सब चीज अब गुजरे जमाने की बाते हो गई रेरा आने के बात से अब यह सब नहीं हो पाएगा पहली बात कि रेरा में रेजिस्ट्रेशन से पहले किसी परकार का विग्यापन नहीं चप सकता किसी परक आप एक पार्टी रखी और वहां पर अपने प्रोजेक्ट के बारे में बताना शुरू किया और प्री रेजिस्टेशन एमाउंट ले लिए नहीं हो गये जब तक रेरा में रेजिस्टेशन नहीं होगा किसी प्रकार की डिरेक्ट या इंडिरेक्ट मार्केटिंग उस प्रकार कैट्ट में किसी होंुम बाइर से अपार्टमेंट की कास्ट के 10 परसेंट से अधिक तब-तक नहीं ले सकते जब तक की A agreement नहोजाए agreement फर शेल agreement नहोजा है और वो जो यंग्रेयमेंट सेल जो पहले हुआ करते ते वह नहीं होगा October 2018 में एक model agreement for sale आ गया है वो one-sided नहीं है अदिनियम के अनुसार balanced है जब तक वो नहीं हो जाएगा 10% of the cost से एक रुपया भी उपर अब promoter नहीं ले सकते हैं अब कुछ लोग कहते हैं कि हमने position ले लिया उसके तीन साल बाद building में क्रैक आ गया या कोई और defect आ गया तो अदिनियम में ये कह दिया गया है कि कब्जा लेने के पांच साल के अंदर अगर किसी प्रकार का कोई structural defect आता है या workmanship की कमी होती है अगर पांच साल के अंदर ऐसा होता है तो प्रमोटर की defect liability होगी अर्थाद जैस पांच साल के भीतर अगर कोई home buyer प्रमोटर को ये शिकायत करता है कि मेरे अपार्टमेंट में ये problem है तो शिकायत करने के अगले 30 दिन के अंदर बिना कुछ चार्ज किये प्रमोटर को उसे ठीक करना होगा ये पांच साल की defect liability है अगर position देने में डिले होता है position देने में डिले होता है कहा गया था कि हम माग को तीन साल में घर दे देंगे हो गए छे साल साथ साल तो एलोटी को ये home buyer को ये right दे दिया गया है उसमें दो तीन right है एलोटी चाहे तो प्रोजेक्ट में अब रहे डिले होने की सिती में और अगर एलोटी चाहे तो प्रोजेक्ट से बाहर जा सकता है अगर वो प्रोजेक्ट से बाहर जाने का निरने लेता है तो टोटल इन्वेस्टमेंट विद प्रेस्क्राइब इंट्रेस्ट ये लेने का उसे अधिकार है रे रहाने से पहले ऐसा नहीं होता था उसका काफी पैसा काट लिया जाता था और बची खुशी रगम उसे लोटाई जाती थी अब ऐसा नहीं होगा कम्प्लीट टोटल पैसा जितना इंवेस्टमेंट किया है विद इंट्रेस्ट मिलेगा अगर पोजेशन देने में विलम होता है तो इसके लावा बहुत जगे शिकायत आदी थी किसा बहुत दिनों बात पता लगा कि टाइटिल में डिफेक्ट है घर लिए हुए पंदरा साल हो गए एक रात में आधी रात में बुल्डोजर आकर घर के सामने खड़ा हो गया अपने महराश्टरा वगरा कि कई कैसे सुने हो होंगे ऐसे हम किसी प्रजेट के नाम नहीं लेंगे अब ऐसा नहीं हो पाएगा एड़ टाइम आफ रजिस्टेशन प्रमोटर को अपने लीगल टाइटिल के बारे में बताना होगा अपने डाकुमेंट सब्मिट करने होंगे इतना ही नहीं अगर फिर भी ऐसा हो जाता है पोजेशन लेने के बाद चाहे जितना समय हो गया हो वो लिमिटेशन से बाढ़ नहीं है चाहे जितना समय बीद गया हो अगर पता लगता है कि इसका टिफेक्ट टाइटिल में डिफेक्ट था तो होंबायर कंपनसेशन के लिए अपलाई कर सकता है कंपनसेशन में भी कोई आए जाता है position लेने के कितने साल बाद भी वो जो समय सीमा है में वो लिमिटेशन एक से बार्ट नहीं इसके लावा राइट टू इंफरमेशन राइट प्रमेशन के लिए को राइट टू इनफरमेशन में एप्लिकेशन नहीं देनी पड़ेगी सुचना का अधिकार में इसमें built-in right to information built-in पूरा अधिनियम ही disclosers का अधिनियम है अब यह पुरी कोशिश की गई है रेरा एक्ट में की uniformity of information हो अर्थाद जितनी information अपने project के बारे में promoter या builder को है लगभग उतनी ही information home buyer को भी हो यह पहली बार हुआ है रेरा आने के बाद से यूनिफॉर्मिटी आफ इन्फॉर्मिशन सूचना की एक रुपता प्रजेक्ट के बारे में दोनों पक्षों को बराबर सूचना हुआ हुआ है इसके अलावा इस्टेब्लिश्मेंट ऑफ अथॉरिटी फॉर ग्रिवेंस डिरसल अगर इस प्रकार की कोई शिकायत आती है तो आप रेरा में अपलाई कर सकते हैं अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं उत्तर प्रदेश में इसका काराले है काला काकर हाउस में जहां राज नियोजन संस्थान का काराले है जिस बिल्डिंग में उसी बिल्डिंग में यूपी अगर आपको शिकायत है तो आप यूपी रेरा डॉट इन इस पर आप जा सकते हैं वह लॉगिन करके आप अपनी कंप्लेंट दर्ज करा सकते हैं बहुत नॉमिनल फीस है एक हजार रुपए का शुल्क वो भी आप से ऑनले लिया जाता है और उसके बाद टाइम बाउंड मैन आपको बता दूँ यूपी रेरा में क्या अक्टिविटीज हो रही है वर्तमान में यूपी रेरा ने एक अभी नव परयास किया है कि जो नंबर अफ कंप्लेंट से पहले थोड़ा आपको आपकड़ा बता दूँ फिर बताओं प्रयास क्यों किया गया है अभी तक जो रि हईचार के लखबक कंप्रेंट रिच द्यूटारण भी हो गया है और एक इन ड्रेस्टिंफ़ेक्ट यह है कि इन कंपलेंट्स में से इटी पर संट कंपलेंट्स के अभी ऩारेंट की और रिचन किये और यंटीर रीजन का जो 80% है और अब तक जिन प्रजेक्ट को यूपी रेरा ने डिफॉल्टर घोशित किया है उनकी संक्या है 67 67 जिसमें से 63 प्रजेक्ट गौतम बुदनगर के हैं लखनौ के तीन प्रजेक्ट है और एक प्रजेक्ट मथुरा का है अब आपने देखा कि नंबर अफ कंप्लें संक्या बढ़ रही है तो यह प्रयास किया गया कि आउट आफ कोट सेटल्मेंट की कोई विवस्था की जाए तो एक कंसिलेशन फोरम बनाया गया है और उसमें बहुत लोग आ रहे हैं दोनों तरफ से एपलाई किया जा सकता है प्रमोटर की तरफ से भी और होम बायर की तर आपने दी है जो टार्गेट्स दी है जो क्वाटरली टार्गेट्स दी है फिजिकल फैनेंशल रेरा उनको लगातार फालो कर रहे हैं और वो देख रहे हैं कि जो फिजिकल फैनेंशल टार्गेट दिये गए है वो एचीव किये जा रहे हैं अत्व नहीं ताकि जो टाइमल अगरा दिन तक रेरा देखता है कि इसमें कम्पलाइंस हुआ यह नहीं हुआ उसके बाद एक्जीक्यूशन की करवाई शुरू होती है जिसमें रिकवरी सर्टिफिकट इत्यादी जारी किया जाता है R.C. इत्यादी की करवाई होती है इसके अलावा बहुत लोग कहते हैं शिकायत करते हैं कि सब यह अन्रिजिस्टर्ड प्रोजेक्ट है इसको रिजिस्टर्ड होना चाहिए था तो यह नागरिकों के लिए एक एप भी विक्सित किया गया है और वेब साइट पर भी है अगर आपको लगता है कोई ऐसा प्रोजेक्ट आपके शहर में चल रहा है जिसे रेरा में पंजीकृत होना चाहिए लेकिन वो पंजीकृत नहीं है आप उसकी फोटो कीचिए और एप पर उसी समय पोस्ट कर दीजिए उसका थोड़ा विवरन दीजिए एप पे पोस्ट कर दीजिए रेरा उसकी जांच करता है और जो आवश्यक कर वाई हो करता है अब तक लगबख साड़े तीन सो मामले ऐसे आचुके हैं और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात मैंने अभी को इनस मैणिजमेंट मौड्यूल लागू कर दिया किया है जिसको रेरा ने एकोर्ट कहा इलेक्ट्रानिक कोर्ट नहीं इस कोड़ सेट अप कर दिया गया है अब जो भी कंप्लेंट हो रही है वो एकोर्ट मोडूल में दर्जो रही है और दो मार्च से जो जिस प्रकार की सुनवाई अब तक होती रही है वो बंद हो जाएगी केवल इकोर्ट माडूल पर ही सुनवाई होगी लिए और यह हमारे नागरिकों के लिए बहुत अच्छा है प्र्मोटर के लिए बहुत अच्छा है रेरा के कहरियले में पहले दो तीन बार आना पड़ता था तीसरी बार में फैस जो आदेश हो पाता था अब दोनों पक्षियों को किवल एक बार आना पड़ेगा ई कोर्ट electronically होता रहेगा अंत में जिस दिन बहस होनी है कि अबल एक बार आना होगा और उसी दिन order reserve हो जाएगा और site पे upload कर दिये जाएगा इसके अलावा sector को promote करने के लिए unified single window system for real estate sector इसके लिए RERA काम कर रहा है और जितनी परकार की जो clearances होती है real estate में RERA दोरह यह प्रयास किया जा रहा है single window system के माद्यम से हमारे जो promoters हैं उनकी शिकायत रहती है कि जो सरकारी विभागों में कुछ उनको परिशानी होती clearances में आने वाले दिनों में वो परिशानी दूर हो जाएगी single window system अपना काम करेगी अभी थोड़ी देर पहले मैंने आप से कहा था कि जो fund diversion की बात थी उसके लिए separate account खुला गया है तो बहुत से लोग उसका नुपालन नहीं करते हैं अधिकांच लोग कर रहे हैं फिर भी रेरा ने monitoring के लिए concurrent audit of separate account project के लिए विवस्था की है उसके लिए chartered accountants का एक पैनल बनाया गया है और समय समय पर UP RERA different projects का audit अपने पैनल के chartered accountants से करवाते हैं और यह सुनिशित करते हैं कि उसका divergen नहीं हो अंत में मैं केवल यह कहूंगा कि रेरा के आने के बाद से home buyers का भरोसा इस field में लोटने लगा है और उत्तर प्रदेश के जो home buyers हैं वो कहने लगे हैं कि UP RERA है तो भरोसा है Thank you very much Thank you